मैं आपके आलोचक के जो कॉमेंट्स हैं उनको पढ़ती हो और आप बताईए जो दिली के चीफ मिनस्टर हैं वो कहते हैं वो सवाल उठा रहे हैं उन्होंने कहा कि ये जो अंधा दुन लोग आएंगे बीजेपी उन्हें नागरिकता देगी उसे थेफ्ट, रॉबरीज, रे दिली के चुनाव उनके लिए लोहे के चने चबाने जैसे हैं इसलिए वोट बेंक की पुल्टिक्स कर रहे हैं नोकरी का कहा सवाल है वो अल्रेडी यहां है और बंगलादेशी नोकरी का अधिकार नहीं मार रहे हैं क्या रोंगियाज नहीं मार रहे हैं इनके लिए तो आप कभी नहीं बोले भी सिर्फ जो हिंदू सरनार्थी आए हैं जो गई हैं साइद उनको जो निरासरित आये थे जो रेफिजी जाये थे इनके परिवार के साथ एक चाय पीनी चाहिए और वो खर्बो रूपय की संपती छोड़कर रेफिजी बनकर यहां आये थे दिल्ली के बाजार में सब्जीयों की दुकान लगाई थी मोदी जी ने विभाजन की विभीशिका का दिन मना कर उसको हिस्टरी का हिस्सा बनाया है इन लोगों के मन में समवेदना नहीं है वो समत्ते नहीं है वहां धर्म के आधार पर इनके परिवार की महिलाओं का गवरव छिना जाए अपमानित किया जाए क्या करेंगे वो इनकी विभाजन का फैसला उन्होंने नहीं किया था कॉंग्रेस पार्टी ने किया और उस वक्त सब ने कहा था कि जो आएंगे उसको हम नागरिकता देगे अब अपने बादे से मुकर जाना मैं मानता हूँ कि हमें तो कम से कम मंजूर नहीं है इनकी समवेदनाओ को भारतिया जनता पाटी भी महसूस करती है इस देश के प्रधैनमंत्री भी महसूस करते हैं और हम मानते हैं कि इनकी ये 75 साल की विदनाओं का अंत कभी न कभी आना चाहिए और ये चुनाओं के पहले आ जाए वो ठीक है